आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर वन, वास्तविक संख्या से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं और जितने टाइप के MCQ question बनते हैं वो सारे टाइप आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। और ये जो वीडियो है मैं बता रहा हूँ, आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद सभी जगह पर शेयर करना और बताना है कि झारखंड बोर्ड में एक ऐसा टीचर यूट्यूब में आ गए हैं कि सभी स्टूडेंट का जो मैथ का जो सपना है 40 में 40 लाने का, वो सारा सपना पूरा होने वाला है। बस आपको इस वीडियो को शेयर करना है। वीडियो को देखने के बाद अभी नहीं शेयर करना है, जब आप वीडियो को देख लोगे संतुष्टि हो जाओगे पूरी तरीके से कि हाँ ये सर सही बोल रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे, उसके बाद इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, तहलका मचा दीजिएगा। तरीके से खतरनाक मूवी का एक ट्रेलर निकलता है, उसी तरह आज की वीडियो में हम लोग ये मैथ का ट्रेलर हम लोग निकाल रहे हैं, यानी ये आपका ट्रेलर वीडियो है। थोड़ा सा हल्का सा मैं आपको इंट्रोड्यूस कराऊंगा कि किस तरीके से मैं मैथ पढ़ाता हूँ, ठीक है। वैसे पुराने स्टूडेंट जानते होंगे कि मैं किस तरीके से मैथ पढ़ाता हूँ, क्योंकि झारखंड बोर्ड के यूट्यूब चैनल में गणित को डिटेल से पढ़ाने वाले नॉलेजेबल इंसान नहीं है। माना कि फॉलोवर ज़्यादा है, उनका फॉलोवर यूट्यूब में ज़्यादा है, लेकिन उससे कोई मायने नहीं रखता है अच्छे से पढ़ाने या फिर नहीं पढ़ाने में। पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए कि मैं आपको क्यों वादा करा रहा हूँ कि आप 40 में 40 ला सकते हो, क्योंकि 2015 के बोर्ड एग्जाम में मैंने 95 मार्क्स लाया था 100 में, यानी आउट ऑफ 100 में 95 मेरा मार्क्स था। आप स्क्रीन में देख सकते हो मेरा गणित में कितना मार्क्स था। उस समय 100 नंबर का जो क्वेश्चन आता था, सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता था, उसमें मैं जब 95 ला सकता तो फिर आप 2022 के या 2023 के एग्जाम में MCQ question में 40 में 40 क्यों नहीं ला सकते हैं। बस आपको ट्रस्ट और भरोसा करना होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और थंबनेल के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ, ये चंद सेकंड में इसका आंसर बनेगा, इसकी गारंटी 100% है। मैं आपको लुभाकर या रिझाकर इस वीडियो में नहीं लाया हूँ, सच्चाई के साथ लाया हूँ। दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मासा क्या होता है? बहुत सारे स्टूडेंट को तो अभाज्य संख्या किसे कहते हैं ये तो पता नहीं है, मासा तो पता है हल्का फुल्का जो बचपन में पढ़े हैं, लेकिन अभाज्य संख्या नहीं पता है। आप टेंशन नहीं लीजिए, आपको कुछ नहीं गणित आता, मेरे चैनल से जुड़िए, आपको 100% 40 में 40 नंबर लेके हम लाके देंगे, इसकी गारंटी है। अभाज्य संख्या किसे कहते हैं ध्यान से समझिएगा, वैसी संख्या जिसका सिर्फ केवल दो ही गुणनखंड होता है, यानी एक वही खुद संख्या और दूसरा वन। अब यहाँ पर चेक करते हैं कि अभाज्य संख्या कौन कौन है। जैसे हम लोग एक संख्या लेते हैं, ठीक है, तो एक का गुणनखंड कितना होता है, ओनली वन होगा। गुणनखंड कैसे निकालते हैं, इसका एलसीएम निकालो ना, तो यहाँ पर देखिए ये एक से ही जाएगा, तो इसका गुणनखंड करने पर एक गुने एक ही आता है, यानी यही संख्या के अलावा दो संख्या नहीं आता है, तो इसका गुणनखंड एक हुआ, तो ये अभाज्य संख्या नहीं हुआ और ये ना ही भाज्य संख्या भी है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं दूसरा दूसरा संख्या, दूसरा संख्या में देखते हैं इसको गुणनखंड करते हैं, सबसे पहले इसका एलसीएम निकालेंगे, तो दो का एलसीएम निकालने के लिए दो से देंगे इसको, तो दो एकम दो, यानी इसका गुणनखंड में देखिए एक वही संख्या आया जो था और दूसरा वन आया, इसका मतलब यहां पर इसका दो ही गुणनखंड है, एक वही संख्या और दूसरा वन, तो ये क्या है, एक अभाज्य संख्या है। समझ में आया ना। अब तीन को भी जांच कर लेते हैं, तीन का हम एलसीएम निकालेंगे, तीन को एलसीएम निकालेंगे तो वन से जाएगा। यहां पर देखिए इसके गुणनखंड में ये तीन आया वही संख्या और दूसरा वन आया, तो यहाँ भी दो गुणनखंड निकला इस संख्या का, इसका मतलब ये भी एक अभाज्य संख्या है। चार को भी जांच लेते हैं, चार का यदि हम लोग एलसीएम निकालते हैं तो दो से जाएगा, दो दूनी चार, फिर ये दो से जाएगा, दो एकम दो, तो इसके गुणनखंड में दो भी आया और यहाँ से देखिए ये दोनों को गुना करेंगे, दो दूनी चार भी आता है ना, तो फिर और फिर वन भी आया, यानी ये संख्या का गुणनखंड दो भी है, ये का गुणनखंड चार भी है और वन भी है, यानी दो संख्या से ज़्यादा गुणनखंड है, तीन गो है, इसका मतलब ये भाज्य संख्या हुआ, अभाज्य नहीं हुआ। इस तरीके से हम लोग भाज्य और अभाज्य को जांच कर सकते हैं। अब हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन को बनाना कैसे वो ध्यान से समझिए। क्वेश्चन बहुत टफ नहीं होता है, लेकिन स्टूडेंट गणित में इसको टफ बना देते हैं। कैसे बनाना वो देखिए ध्यान से। यहाँ क्वेश्चन क्या बोला, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या। पहला हम दो को ले लेते हैं और दूसरा तीन को ले लेते हैं, क्योंकि ये दोनों अभाज्य संख्या थे। अब इन दोनों का क्या निकालना, मासा। मासा निकालने का सबसे सिंपल तरीका है, आप दो का अभाज्य गुणनखंड निकाल दीजिए और तीन का भी अभाज्य गुणनखंड निकाल दीजिए। कैसे गुणनखंड निकाला जाता है देखिए, यहाँ पर रफ में दो का एलसीएम निकाल दीजिए, तो दो का एलसीएम निकालोगे तो क्या हो जाएगा, दो एकम दो, यानी इनको गुना के रूप में लिख देना है, जो बाहर में संख्याएं होती है एलसीएम में, तो लिख देंगे दो गुने एक। तीन का भी एलसीएम निकाल देंगे तो हो जाएगा तीन एकम तीन, तो इनको गुना के रूप में लिख देंगे तो हो जाएगा तीन गुने वन। तो यहाँ पर दोनों में ध्यान से देखिए, दोनों गुणनखंड में दोनों में कॉमन कौन चीज़ है, कॉमन मतलब दोनों में सेम चीजवा कौन चीज़ है, एक है, यहाँ भी है और यहाँ भी है। इसका मतलब इन दोनों संख्याओं का जो एचसीएफ निकला यानी मासा निकला वो वन निकलेगा। तो यहाँ पर देखिए ये पहला वाला आंसर सही हुआ ना। हम समझाने में आपको ज़्यादा समय ले रहे हैं, अगर बनाते स्टूडेंट की तरह तो मात्र दो सेकेंड में इसका आंसर निकाल के रख देते, गारंटी दे रहे हैं। अब यहाँ देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। अब सबसे पहले स्टूडेंट को यह समझना होगा कि परिमेय संख्या किसे कहते हैं। तो सिंपल तरीके से समझ जाइए, अगर आप ट्यूशन स्कूल कहीं भी नहीं समझ में आ रहा है आपको, यहाँ देखिए मैं आपको एक चुटकी में समझा दूंगा। यदि कोई संख्या p बटा q के रूप में हो, यानी वो बट्टे के रूप में हो, जैसे चार बटा दो, तीन बटा दो, कुछ भी रहे, तो वो अगर बट्टे के रूप में हो, लेकिन कुछ कुछ यहाँ पर नियम लगेंगे, क्या कि Q कभी भी जीरो के बराबर नहीं होता है। यानी अगर चार बटा दो लिख रहे हो तो चार बटा जीरो नहीं लिख सकते हो अगर परिमेय संख्या लिखना होगा तो, यानी Q कभी भी जीरो नहीं होगा। दूसरा नियम क्या है, P और Q दोनों क्या होते हैं, पूर्णांक होते हैं। अब पूर्णांक का मतलब बहुत सारे स्टूडेंट को गड़बड़ी होता है, तो सिंपल भाषा में समझ लीजिए, पूर्णांक का मतलब होता है पूरा अंक, पूर्णांक का मतलब पूरा अंक। अब इतना समझ सकते हैं ना, ठीक है, क्योंकि आपको आंसर लिखना है, कहीं इंटरव्यू नहीं देना, आप इतना समझ लीजिए अपनी भाषा में, पूरा अंक। यानी पूरा अंक किसे कहते हैं, दो दशमलव पाँच को पूरा अंक कहते हैं? नहीं, सिर्फ दो को कहते हैं, या फिर पांच को कहते हैं, या फिर चार को कहते हैं, या माइनस चार को भी पूरा अंक कहते हैं, या माइनस फाइव को पूरा अंक कहते हैं। समझ में आया ना। इस तरीके के अगर संख्या रहेगा तो उसको पूरा अंक कहते हैं। यानी ऊपर में माइनस चार भी रहे, नीचे दो भी रहे तो चलेगा।
ऊपर में छः भी रहे नीचे माइनस दो भी रहे तो भी चलेगा, लेकिन यदि ऊपर में 0.2 और नीचे 5 रहेगा तो ये नहीं होगा। समझ में आया ना? तो इस तरीके के नियम को यदि कोई लागू करता है तो उसे परिमेय संख्या कहते हैं। उम्मीद करते हैं परिमेय संख्या आपको समझ में आया होगा। अब समझते हैं यहाँ पर क्या आगे बोला है, दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। मान के चलिए मैं एक परिमेय संख्या ले रहा हूँ वन बटा टू, दूसरा परिमेय संख्या ले रहा हूँ दो बटा तीन। अब हम क्या करेंगे ध्यान से समझिए, वन बटा टू अगर हम इसको दशमलव में कन्वर्ट करेंगे तो 0.5 आएगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर 0.5 कैसे है। यहाँ देखिए नीचे जो दूर आता है उससे भाग दे देते हैं एक को, तो यहाँ एक तो जाएगा नहीं तो दशमलव दे देते हैं तो यहाँ पर जीरो हो जाता है। उसके बाद फिर यहाँ पाँच से दे देते हैं इसको दस आ जाता है, दो पच्चीस दस, ये खत्म हो गया। तो इस तरीके से 0.5 आ गया। अब ये इसको भी भाग दे देंगे तो यहाँ पर दो लिखेंगे और यहाँ पर तीन लिखेंगे, इसको भाग देंगे तो ये दो तो जाएगा नहीं तो दशमलव बैठा देंगे तो बीस हो जाएगा, तीन छक अठारह हो जाएगा। उसके बाद यहाँ बचेगा दो, फिर यहाँ पर एक जीरो बैठा देंगे क्योंकि दशमलव लगाने के बाद आप एक जीरो बैठाने के लिए स्वतंत्र हो। तो फिर क्या करेंगे, तीन चौक अठारह, उसके बाद फिर यहाँ पर अठारह लिखेंगे और फिर यहाँ पर दो लिखेंगे, यानी पॉइंट के बाद आप दो संख्या लान के छोड़ दीजिए। तो यहाँ पर यह हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। ये दोनों दशमलव के बीच में बहुत सारी संख्याएं होती है। जीरो पॉइंट फाइव अगर लेते हैं तो zero point five one two three four ये भी ले सकते हैं, मतलब बहुत सारी संख्याएं होती है। इसी के कारण ही आंसर मेरा हो जाएगा अनंत, यानी दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी संख्याएं होती है, अनंत, लाखों करोड़ों अरबों। याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं। आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा नंबर क्या है, निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है। अभी हमने आपको बताया कि भाज्य संख्या किसे कहते हैं, अभाज्य संख्या किसे कहते हैं। अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जिसका सिर्फ केवल दो ही गुणनखंड होता है, एक वही संख्या जिसका पूछ रहा है और दूसरा वन। तो चेक करते हैं यहाँ पर एक एक ऑप्शन को। यहाँ पर आठ को चेक करते हैं तो इसका गुणनखंड करेंगे तो आठ का एलसीएम निकालेंगे तो दो चौके आठ, दो दूना चार, है ना, उसके बाद फिर दो एकम दो, यानी इसके गुणनखंड में क्या आ रहा है, दो गुने दो गुने दो गुने वन। तो यहाँ पर देखिए ये दो से अधिक यहाँ पर इसके गुणनखंड मिल रहे हैं, इसका मतलब ये अभाज्य संख्या नहीं है। नाइन का भी चेक कर लेते हैं, नाइन का एलसीएम निकालेंगे तो यहाँ हो जाएगा तीन तिया नौ, फिर तीन एकम तीन। यहाँ पर देखिए तीन गुने तीन गुने वन, यहाँ पर भी दो से अधिक इसका गुणनखंड आ रहा है, यानी तीन संख्या तो है ये, साथ ही साथ इन दोनों को गुना करेंगे तो नौ भी तो इसके गुणनखंड में आता है। गुणनखंड किसे कहते हैं, जो संख्या इसको काटे तो तीन भी इसको काट सकता है, वन भी इसको काट सकता है, नौ भी इसको काट सकता है, यानी दो से अधिक है, तो ये भी अभाज्य संख्या नहीं है। अब ग्यारह को चेक करते हैं, ग्यारह का कितना गुणनखंड होता है जरा देख लेते हैं, तो ग्यारह से ही ये जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, यानी इसके अभाज्य गुणनखंड में केवल ग्यारह और दूसरा वन ही आ रहा है, इसके अलावा कोई संख्या दुनिया में पैदा नहीं लिया है कि इसको काट सके, तो ये, ये क्या हो जाएगा आपका अभाज्य संख्या हो जाएगा। यहाँ पर पंद्रह को भी चेक कर लेते हैं, तो पंद्रह को चेक करेंगे तो इसको एलसीएम निकालेंगे तो तीन से जाएगा, तीन पचे पंद्रह, फिर यहाँ पर ये पाँच से जाएगा, पाँच एकम पाँच, यानी यहाँ पर देखिए ये पंद्रह के गुणनखंड में तीन भी आ रहा है, पाँच भी आ रहा है, वन भी आ रहा है, तो ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा।
फाइनल आंसर ग्यारह होगा। अब आते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन में। ध्यान से देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन ये एग्जाम में हर साल एग्जाम में पूछता है, MCQ question में बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, आप लोग इसको जरूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, दो संख्याओं का मासा 25 दिया हुआ है और लासा 50 दिया हुआ है, तो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। मतलब दो संख्याओं का मासा और लासा तो दिया हुआ है, लेकिन उसका, लेकिन वो संख्याएं दोनों नहीं दी हुई है और उसका गुणनफल हमको क्या होगा वो हमको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल तरीका है, बस आपको एक फॉर्मूला याद रखना होगा, उसके बाद ये क्वेश्चन अपने आप बनेगा। क्वेश्चन क्या है, फॉर्मूला क्या है, वो ध्यान से समझिए। आपको ये फॉर्मूला हमेशा हर हाल में याद करना होगा, ये फॉर्मूला याद नहीं होगा तो बता रहे ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं तो उस टाइम बनेगा नहीं। क्या फॉर्मूला है, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर उस संख्या का एलसीएम और एचसीएफ होता है। ठीक है, यानी दो संख्या यहाँ पर पूछा है तो यहाँ पर पता नहीं है दो संख्या, तो पहली संख्या को x मान लेते हैं और दूसरी संख्या को y मान लेते हैं। और यहाँ पर देखिए इसका एलसीएम क्या दिया हुआ है, लासा मेरा 50, तो लिख देंगे 50 गुने एचसीएफ क्या दिया हुआ है यानी मासा 25, तो लिख देंगे 25। अब इन दोनों को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस के पाँच, हाथ में दो, पाँच दूनी दस और दो बारह, यानी एक सौ पच्चीस और जीरो लग गया यहाँ पर, यानी 1250 यहाँ पर ये आया। तो यही ना दोनों संख्याओं का गुणनफल है। क्वेश्चन में निकालने के लिए क्या बोला, संख्याओं का गुणनफल, तो आराम से निकल गया। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है। इस फार्मूला के आधार पर बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन भी बनते हैं, वो भी मैं करवाऊंगा। ये छोटा सा ट्रेलर था, मैं बताना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा। क्या आप इंटरेस्ट हो मेरे चैनल से, इस वीडियो से पढ़ाने से, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। उम्मीद करते हैं आज के वीडियो में आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।